तमिलार में BSP बहुत पावरफुल नहीं है लेकिन मामला एक दलित नीता के मडर का है और इसलिए सियासी पारा बहुत हाय हो चुका है इसका शोर चेनने की सड़कों से लखनू और दिली तक आ चुका है तमिलार के BSP अधक्ष के के आम स्टॉंग की कल शाम साथ बजे घर के बाहर अत्या कर दीगे ये उनी भागते हुए हमलावरों का सिस्ट्रीवी फोटेज में आपको दिखा रहा आम स्टॉंग पार्टी कारेकरताओं से बात कर रहे थे हमलावर्ड फूर्ड डिलिवरी बॉय बनकर पहुँचे चाकों से ताब़ तोड़ वाड किये और इस संकरे रास्ते से फरार हो गए थे एक और तस्वीर देखे दूसरी तस्वीर रात को चेन्ने के राजीर गांधी उस्पताल के बाहर किये आमस्ट्रॉंग को जब यहां लाया गया तब तक बीएस्पी के कारेकरता जमा हो चुके थे पुलिस से वो कारेकरता जूच रहे आलस्वास पताल के बाहर बीएस्पी के कारेकरताओं ने बैरिगेट्स तोड़ दिये पुलिस से बढ़न्त हुई कई बीएस्पी कारेकरताओं को हिरास्थ में लेना पड़ा यह बताया जाता है कि आमस्ट्रॉंग पर कई आपरादिक मुकत में रहे है आमस्ट्रॉंग ने वर्ष 2011 में मुख्यमंत्री M.K.S.L.N. के खलाफ चुनाड़ा था अलगी चुनाव वो हार गए थे लेकिन तमिलनार के दलितों में उनकी काफी लुक परिता थी इस वारदात में पुलिस ने जाज के लिए 10 तीमें बना दी है और अब तक 8 लोगों को हरासित में लिया आगे है लेकिन ये भी है कि अब तक के पुछताज में इनकी हत्या से सीधा संबंद की सिकाना ही मिला अच्छता है there seems to be some inputs. All the other accused who are part of this crime and who are involved in this will be bought to books. जैली शराब से दलितों की बहुत के मुद्दे के बाद बीचिपी को खेरा बंदिक करने का मौका मिला और ये ट्वीट नोने सामने रखाएंगा। तमिल्लावड चीप मिनिस्टरी इस कंट्रोलिग इस पोलिस डिपार्टमेंट और होम मिनिस्टरी इस वित हिम बीचिपी जैली शराब कांड की बाद लगातार पूच रही है क्या राहूल गांदी को तमिलावड के 65 दलित नहीं लिखते लेकिन आम स्ट्रॉंग के रत्या पर राहूल गांदी ने तुरंट र्याक किया का कि हत्यारे जल्द कट करें में होगे तमिलावड में दलितों पर सियासी चिंता इससे समझ सकते हैं कि राज्य में दलित वोट बैक 20 फीस दी है डीमकी की वापसी में इसका बड़ा रोल रहा है और बीजिपी के ग्राफ को 4 से 11 परसेट तक पहुंचाने में भी बड़ा हिस्सा दलितों का